अरे भाई गाना कब रिलीज कर रहे हो? भाई मैंने आपको बताया तो था कि मैं, देखो भाई जब भी मैं कुछ रिलीज करता हूँ मेरे को इतना लगता है कि मैं कुछ भी निकालता हूँ तो मेरे को ना बहुत गालियां पड़ती हैं। तो अब मेरे को लगता है कि मैं चीजें तभी निकालूंगा जब मेरे को गाली सुनने का मन करेगा। फिट चेक, फिट चेक चाहिए था ना आप लोगों को, आ जाओ। रुकना जरा, जूते भी डाल दो। सही है, सही है, काव्स छोटे हैं यार। हाँ मेरा एक्चुअली जेनेटिकली मैं मतलब जेनेटिकली मैं अपने लेग्स ट्रेन नहीं करता। सही में लगता है लेग्स छोटे हैं मेरे। सही देख के बताओ यार, आपको सही में लगता है क्या? मैं जेन्युइन एडवाइस मांग रहा हूँ, मतलब do I look fat in this dress? Cancel cancel. अरे भाई कैंसिल ही, मतलब मैं तो मतलब मेरे को ऐसा लगता है आजकल लोग ना फिराक में बैठे रहते हैं मेरे को कैंसिल करने की। आपको याद है बहुत पहले मैंने एक स्ट्रीम करी थी जिसमें मैं वो सटायर में बता रहा था कि पीईडीज जो होते हैं, स्टेरॉइड्स जो होते हैं, वो क्यों लेने चाहिए। तो उसके अंदर मैंने एक एग्जाम्पल दिया था सिसिफस का कि कैसे भगवान ने सिसिफस को एक श्राप दिया था कि वो जिंदगी भर एक बॉल ओलंपस में ऐसे रोल करते हुए ऊपर जाएगा, और भगवान ने उसको शराब दिया था। तो मैंने बोला था अगर सिसिफस के पास स्टेरॉइड्स होते तो वो बहन की चूत बॉल लेता और फेंक देता भाई बड़े से स्टोन को, और वो भगवान को बोलता माँ की चूत तेरी। तो मैंने तो ये सिसिफस के एग्जाम्पल से दिया था, बट आजकल लोग उसको ऐसा दिखा रहे हैं कि मैंने हमारे भगवानों को ऐसा बोला है, गाली दी है एंड एवरीथिंग। तो मैं आप लोगों से क्या ही बोलूँ, इतनी रिटार्डेड जनता है इंडिया की, जो मैं हमेशा से ही बोलता रहता हूँ कि मतलब you can not do anything, you can not win. मतलब इट्स लाइक नैरेटिव मेरे हाथ से छिन चुका है, तो आई कैन नॉट, मैं मैं कुछ भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं अपना साइड भी तो फिर कोई सुनने को रेडी नहीं है। तो अब मैं ना अपने हाथ जोड़ चुका हूँ भाई, अब आपको जो मेरे साथ करना है, आपको मेरे को कैंसिल करवाना है, लो आपको मेरे से कोनी जुड़वा के माफी मंगवानी है, ये लो, ठीक है। ये कौन आ गया? अरे भाई आरू, मैं स्ट्रीम पे हूँ भाई।
है? तू लाइव है?
हाँ
अबे तो साले यहाँ क्यों कनेक्टेड है चूतिए?
भाई एक मिनट, मुझे थोड़ी पता था यार भाई।
चल भाई तू स्ट्रीम कर बहन के लैंड यहाँ मत कनेक्ट रहा कर यार। मैं तो अभी आ नहीं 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 अब मेरी गलती है मेरी गलती है।
अरे तो मुझे मुझे क्या,
बता।
हाँ ओनली देसी, यस। हर कोई ये बात कर रहा है कि उसके पापा ने उससे कराया एंड एवरीथिंग, बट कोई ये बात नहीं कर रहा है कि why is Abhinav Arora so fucking fat. आपको नहीं लगता कि ये भी एक मार्केटिंग गिमिक है? Because it's easier to sell chubby kids doing things, you know. I am sure अगर अभिनव अरोड़ा थोड़ा और छोटा होता, मतलब चलना वलना नहीं आता, तो उसके पापा डायपर की एड पे एड करवाते उससे भाई, एक से एक हगीज की एड में अभिनव अरोड़ा दिखता। एंड मुझे लगता है कि अभिनव अरोड़ा को ना जान बूझ के सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं दिखाया जा रहा है कि मतलब कि वो भक्त है एंड एवरीथिंग, उसकी छवि भी ऐसी बनाई जा रही है कि गोल मटोल सा बच्चा है, है ना, क्यूट सा है and everything. I am I am hundred percent sure that he is being force fed. जैसे he is like he is like an Indian filet mignon. आपको पता है जैसे फ्रांस में जो डक्स होती हैं उनके ऐसे मुंह में ऐसे टूटी लगाते हैं और उनको जबरदस्ती खाना खिलाते हैं जिससे कि उनका लिवर मोटा रहे, क्योंकि फिले मिनियन फिर ज्यादा फीलिंग होता है। वैसे ही मुझे लगता है कि अभिनव अरोड़ा के जो पापा हैं वो उसको जानबूझ के जितनी भी बची कुची मिठाइयां हैं ना जो इधर उधर जाके वो जाते हैं, घर पे आके उसको फोर्स फ़ीड करवाते हैं। एंड सपोज़ करो कि भाई अगर अभिनव अरोड़ा गलती से थोड़ा सा पतला हो गया, आगे जाके कहीं ना कहीं उसको ऐसा भी लगेगा ना कि वैनिटी भी एक चीज़ एग्जिस्ट करती है you know I want to get abs I want to look good मेरे को मैनोस्फेयर में जाना है लुक्स मैक्सिंग करनी है। हर किसी का होता है। I am not saying कि भक्ति छूट जाएगी, भक्ति के साथ में भी उसको लगेगा कि भाई थोड़ी कसरत भी करते हैं, वर्जिश भी करते हैं तो उस टाइम पे मुझे लगता है उसकी पीआर पूरी खराब हो जाएगी। भाई मुझे तो लगता है मोटू को भी मज़े आते हैं लाइमलाइट में आने में। I don't know भाई I don't think so I don't think so एक बच्चा जो होता है ना, उसको ऐसा लगता है कि कुछ भी वो करता है, अगर वो ऐसे माँ बाप की तरफ़ देखता है, आपने देखा होगा। एग्ज़ाम्पल देता हूँ, आप शादी में हो, ठीक है? आप अपने कजन्स के साथ में ऐसी बातें कर रहे हो, और तेरे को पता है बहन जो फिर ये हुआ, और आपका एक छोटा सा भाई कज़न ऐसे सुन रहा है आपकी बात, है ना? फिर क्या होता है, शादी में वो एक शादी में कोई गेस्ट वेस्ट आया, उसके बच्चे के साथ लड़ रहा होता है और एकदम से बोलता है, बहन चोद और आपकी तरफ़ देखता है। ही डजेंट केयर कि आसपास के लोग क्या देख रहे हैं एवरीथिंग वो ये देखता है आपसे उसको वो मिल रहा है कि नहीं अटेंशन एंड आई थिंक वही यहाँ पे भी हो रहा है। बस वो अभिनव अरोड़ा जो है वो मतलब ऐसे एक्सप्लिसिट वर्ड्स यूज़ नहीं कर रहा। भाई मेरे को तो अभी सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग चीज़ जो लगी थी वो ये थी जो मैंने कल देखा रियल मैड्रिड वर्सेस बार्सिलोना मतलब पूरे गेम में मतलब फ़र्स्ट हाफ़ तक ऐसा था कि हाँ भाई सारे लोग बार्सिलोना के अगेंस्ट लड़ रहे हैं और सेकंड हाफ़ में ऐसा लग रहा था कि एम्बापे जो है वो ऑफसाइड रूल के अगेंस्ट लड़ रहा है। कैसे खेल सकता है? और एम्बापे एम्बापे कैसे खेल रहा है? मतलब उसको बॉल दो, वो बॉल से आगे नहीं प्लेयर से भी आगे है। ऑफसाइड के यहाँ पे तो वो ऐसे बैठा हुआ है जैसे घर जमाए। कुछ लड़के छेड़ने के टिप्स। मेरा लंड दे तुझे टिप्स। भाई सेल्फ हेल्प बुक पर क्या टेक है? भाई मुझे लगता है कि सेल्फ हेल्प बुक बन पढ़ के ना आदमी चुतिया जाता है भाई वो। चुतिया जाता है भाई वो बंदा। फिर ना भाई वो ऐसे काम करता है कि भाई सब खत्म कर देंगे भाई। अब तो सब खत्म कर देंगे भाई, सब खत्म कर देंगे, पूरी दुनिया खत्म कर देंगे, हम ही हैं जो हैं भाई, हम तो सब खत्म कर देंगे। और वो ना अपना पूरा दिमाग चुदवा लेता है। रिफ्लेक्शन के लिए टाइम नहीं बचता, कुछ नहीं। और आप लोग देखोगे भाई, ये जो जितने भी सेल्फ हेल्प बुक वाले एडिक्ट्स होते हैं ना, ये बताऊँ क्या करते हैं? एक सेल्फ हेल्प बुक से दूसरी सेल्फ हेल्प बुक पे, तीसरी सेल्फ हेल्प बुक पे, it's like a self fulfilling prophecy. उनको काम करने के लिए एक अंदरूनी डंडा मारना पड़ता है अपने आप को, जो वो सेल्फ हेल्प बुक पढ़ के मारते हैं। पहले तो ऐसा होता था ना, तुम पढ़ नहीं रहे हो तो तुम्हारे माँ बाप आते थे तुम्हारे को बोलने के लिए तुम कुछ बन नहीं पाओगे। सेल्फ हेल्प बुक पढ़ के ना आदमी ऐसा बोलता है, बहन की चूत करना है, तो तुम अपने आप को डंडा खुद मारते हो। और वो मुझे लगता है उसकी वजह से ना आज की डेट में सबसे ज्यादा बर्नआउट, उसकी वजह से सबसे ज्यादा डिप्रेशन, ऐसी चीजों की वजह से सबसे ज्यादा मतलब जो लोग होते हैं ना अपने काम से ऊबते हैं, they hate doing the work. Because एक पॉइंट के बाद जब वो साइकिल उनको पता चल जाता है ना, हाँ भाई अब तो मुझे पता है सेल्फ हेल्प बुक पढ़ूँगा और उसके बाद अपने आप को डांटूँगा, उसके बाद काम करने बैठूँगा, फिर उनको लगता है कि बहनचोद मैं काम ही क्यों कर रहा हूँ, कोई मीनिंग तो है नहीं इसमें। दिवाली आ रही है, स्कूल में पटाखे फोड़ने के लिए कुछ टिप्स दे दो अर्पित भाई। बिग <laughs> भाई मेरे को याद है हमारे स्कूल में जब भी कोई पटाखे वटाखे फोड़ता था ना, तो हम सारे के सारे अंदर ही अंदर हम बहुत खुश होते थे कि फाइनली इस सिस्टम को किसी ने चैलेंज किया है। बट आज की डेट में कोई पटाखे फोड़ भी रहा है अब तो मतलब ऐसा लगता है कि पटाखे फोड़ना इज लाइक इसीलिए फोड़ते हैं पटाखे <laughs> क्योंकि उनको लेफ्टिस्ट के मुंह पे बजाने। ले बहन तूने मना किया था ना तभी फोड़ रहा हूँ, ले तेरी माँ की चूत। पटाखों के शोर से ज्यादा तो वो वाला मैसेज ज्यादा लाउड होता है जो भी मेरे को मना कर रहे थे पटाखे फोड़ने से, ये उनके लिए है। और पीछे ड्रेक का फॉरएवर गाना बज रहा है। <laughs> नो, कोई भी ऐसे मतलब हर कोई मतलब आजकल लोग पटाखे कॉन्ट्रेरियन बन के फोड़ रहे हैं। तूने कहा उन्हें कि महारानी से पार्ट हटाने को, हैं भाई महारानी से पार्ट, मैंने अगर महारानी से पार्ट हटा दिया तो महारानी क्या हुआ फिर? <laughs> नहीं, I am just playing. नहीं मैंने नहीं बोला यार। <laughs> आपकी सेल्फ डिफेंस वाली वीडियो काम आ गई, लव यू भाई। मुझे जेन्युइनली बुरा लगता है, not for the comments that the Santoor mom has to read, but the fucking fact that her son has to go to school each day and has to sit in a classroom जहां पे हर कोई <laughs> ये सोच के आया कि भाई आज तो ये शौकीन आदमी आया है भाई। मैं वो बोलना नहीं चाहता, गलत चीज लगेगी, but I don't know man, I feel like कि कैसे समझाऊं भाई, मतलब वियर्ड, इट्स वियर्ड। इस उस पूरी फैमिली में सबसे ज्यादा सैड बताऊं किसका चेहरा लगता है मुझे, उसके हस्बैंड का। बट नहीं भाई, I am सो मतलब मेरे को बहुत बुरा लगता है यार उनके, उसके बेटे के लिए भाई, जो रोज स्कूल जाता है, देन हर कोई उससे पूछता है भाई नहीं है भाई, नहीं है ऐसा कुछ। मुझे ये लगता है कि Santoor mom should understand that where I am coming from. I am coming from a place of challenging notions around incest. I think वो जो पेज है ना, it is a satire against our expectations and social norms about incest. You know, sometimes you just look at that reel and just think, काश यार मेरी मॉम भी हॉट होती। I am just playing. आपने एक और चीज नोटिस करी है, जब भी आप इंडियन स्टैंड अप देखते हो, अगर कोई आदमी आता है स्टेज पे माइक लेके बोलता है और भाई हम लोगों ने ना फिर सेक्स किया और वो जो बंदी थी उसने मेरे को देख के बोला वाओ ये तो इतना ही, सारे लोग <laughs> ये हमारे जैसा है भाई। <laughs> और वहीं पर ही अगर कोई लड़की बोलती ना उसके बाद you know I try to take off my pants, rond कुतिया बहन की लोड़ी, तब से बैठा हुआ हूं उल्टी सीधी बातें करी जा रही है, बहन की लोड़ी मादर चू। I and I find it hilarious, I find it hilarious. एक बंदा बोलता, कमेंट्स पढ़ रहा था मैं, फीमेल कॉमेडियन सिर्फ और सिर्फ यही बातें क्यों करती हैं, और एक बंदा बोलता क्योंकि सारी की सारी होर्स हैं, और फिर नीचे एक बंदा बोलता कि इंडियन फीमेल कॉमिक्स को टू फिंगर टेस्ट कराना चाहिए स्टेज पे चढ़ने से पहले कि वो सारी होर्स हैं, like you know that's all they talk about. But अगर सेम चीज कोई अगर आदमी कर रहा होता है, which is the same thing, अगर कोई सेम बंदा रंडीबाजी पे कुछ जोक बना दे कि एक प्रोस्टिट्यूट थी वो आई थी एंड एवरीथिंग, ये ये और अगर वहीं पर ही अगर कोई लड़की प्रोस्टिट्यूशन पे अपना कुछ ओपिनियन रखती है तो उसको बोल दिया जाता है कि वो तो खुद प्रोस्टिट्यूशन में पार्टिसिपेट करना चाहती है। तो as a topic as sensitive like sex औरतों का ना पर्सपेक्टिव लोग सुनना ही नहीं चाहते, क्योंकि उनको लगता है कि औरतें सेक्स थोड़ी करती हैं, औरतों के साथ सेक्स होता है। तो does their perception even matter does their opinion even matter ऐसा तो नहीं होता। मुझे तो नहीं लगता भाई। मुझे लगता है कि भाई जितना हक मेरा है सेक्स पे, उससे ज़्यादा हक औरतों का है, क्योंकि at the end of the day she allows me to do नहीं नहीं मतलब I am just saying कि बहुत पैसिव रोल से देखा जाता है औरतों को कि मतलब ये इनके साथ सेक्स होता है, ये सेक्स नहीं करती हैं। बट ऐसा असल में होता नहीं है। विच इज़ कहीं ना कहीं ना तो तभी चैलेंजिंग होता है लोगों के लिए एक्सेप्ट करना कि एक औरत है जिस जिसने सेक्स किया है। You know she was an active participant of that thing and now she has an opinion and I think ये सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं नहीं बोलता हूँ कि मतलब इस, इसमें ना जो मैं बोलता हूँ किसी के साथ सेक्स हुआ है और कोई सेक्स कर रहा है, इसके अंदर ना कहीं ना कहीं एक हिडन वायलेंस छुपा हुआ होता है। और आज भी देख लेना भाई, आज जो मैंने वो बात करी है ना इंडियन मतलब ये female comics stand up comedians की, इसमें से भी यही चीज़ होगा। जो चीज़ के लिए मैंने पूरा कॉन्टेक्स्ट दिया था और पूरा जोक दिया था, वो आप लोग देख रहे हो। पर इसमें से बताऊँ क्या कटेगा? रांड, बहन की लोड़ी, कुतिया, और इसी को लोग मीम्स बनाएँगे। क्योंकि इंडिया में ना लोग वही देखना चाहते हैं जो उनको देखने का मन है, और वो वही देखना चाहते हैं किसी के मुँह से और सुनना चाहते हैं जो उनका मन करता है। इट डजेंट मैटर मेरी क्या इंडिविजुअलिटी है। वो चाहते हैं कि मैं आऊँ यहाँ पे और सिर्फ़ और सिर्फ़ बोलूँ, हम पे तो है ही ना हो। And at this point I have given up vape पे क्या ओपिनियन है? पता नहीं यार, पर मुझे इतना लगता है कि भाई वेप वेप तो ठीक है भाई बट जब भी आप एनीमे देखते हो, कभी आपने ये सोचा है कि बर्सर्क की एंडिंग क्या होगी? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अब कास्का के अंदर ना वापस से उसकी मेमोरीज आने लगी हैं।